पिछली कहानी जहाँ पर ख़त्म हुई थी, ये कहानी उसके बाद से ही शुरू होती है। और हम उदय शेट्टी और मजनू पांडे को देखते हैं, जो कि अब क्राइम की दुनिया छोड़ चुके हैं और वो लोग अब ऑनेस्ट बिजनेसमैन की तरह रहते हैं। और उदय और मजनू अब दुबई में रह रहे थे और दूसरी तरफ उदय की स्टेप सिस्टर संजना राजीव के साथ शादी करके खुश थी। लेकिन इसके ही बाद हम दोनों माँ बेटी की जोड़ी को देखते हैं, जो कि लोगों को ठग कर उनसे पैसे वसूल करते थे और इनका नाम था पूनम और बबीता, जो कि अपने कामों की वजह से जेल में थी। लेकिन जेल से अपनी सजा पूरी करने के बाद ही वो लोग फिर से कोई नया आदमी ढूंढने की कोशिश करते हैं जिसे कि वो लोग अपने फायदे के लिए इस्तेमाल कर सके। और इसके बाद ही वो लोग उदय शेट्टी और मजनू पांडे को अपना अगला टारगेट बनाते हैं। और फिर पूनम और बबीता दोनों ही नजफगढ़ नाम के एक बहुत बड़ी जगह की महारानी पद्मावती और राजकुमारी चांदनी बनने का नाटक करते हैं और उदय और मजनू से मिलते हैं। और बबीता उर्फ चांदनी को देखकर मजनू और उदय दोनों ही बहुत ही इम्प्रेस होते हैं। और इसके बाद पूनम चाहती थी कि इन दोनों में से ही किसी एक के साथ वो बबीता की शादी तय कर सके और मौका देखकर इनका पैसा लेकर भाग जाए। और पूनम और बबीता उदय और मजनू के साथ अपनी दोस्ती बढ़ाने ही वाले थे, तभी एक दिन उदय के घर में उदय के पिता शंकर आते हैं और इसके बाद ये पता चलता है कि शंकर की तीसरी शादी से भी उनकी एक बेटी जिसका नाम था रंजना। और शंकर रंजना की जिम्मेदारी उदय को सौंपने के लिए आए थे। और उदय को जब ये पता चलता है कि उसके पिता उसके लिए एक और सौतेली बहन की जिम्मेदारी लेकर आए हैं तो वो बहुत गुस्सा करता है। और पहले तो वो रंजना की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने के लिए तैयार ही नहीं था, लेकिन इसके बाद रंजना उदय के पास आती है और वो बहुत ही इमोशनल बातें करती है, जो सुनकर उदय और मजनू दोनों ही रंजना को अपनी बहन मानने के लिए तैयार हो जाते हैं और उसकी शादी करवाने की सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी वो लोग लेते हैं। और इसके बाद शंकर वहां से चले जाते हैं। और रंजना से उदय और मजनू को पता चलता है कि वो मुंबई में पढ़ाई करती है और बहुत जल्द उसकी पढ़ाई खत्म हो जाएगी और वो हमेशा के लिए अपने भाइयों के पास आकर रहेगी। और दूसरी तरफ जब पूनम और बबीता देखते हैं कि उदय के ऊपर एक जिम्मेदारी आ पड़ी है, तब वो उदय और मजनू दोनों को ही ये कहती है कि पहले उन्हें रंजना की किसी अच्छे घर में शादी करवानी पड़ेगी और रंजना की जिम्मेदारी से मुक्त होने के बाद ही वो अपनी बेटी राजकुमारी चांदनी की शादी इन दोनों में से किसी एक के साथ तय करेगी। और ये कहकर वो लोग भी यहाँ से चले जाते हैं। और इसके बाद उदय और मजनू एक शरीफ घराने के लड़के की तलाश करने लगते हैं जिससे कि वो उसके साथ रंजना की शादी करवा सके। दूसरी तरफ हम राजीव के अंकल घुंगरू और उनकी वाइफ को देखते हैं और घुंगरू को ये पता चलता है कि उनकी पत्नी की इससे पहले भी एक बार शादी हुई थी और उस शादी से ही उनका एक बेटा था, लेकिन घुंगरू के साथ जब उनकी शादी हुई थी तब उन्होंने अपने इस बेटे के बारे में नहीं कहा है। और अब जब घुंगरू को अपने सौतेले बेटे के बारे में पता चला है तो वो बहुत गुस्सा करते हैं। लेकिन इसके बाद ही घुंगरू की वाइफ उन्हें समझाती है कि उनका खुद का तो कोई औलाद नहीं है। और अब जब उन्हें पता चल ही गया है तो क्यों ना वो अपने बेटे को यहाँ पर लेकर आए और वो यहाँ पर उन दोनों के बेटे की तरह ही रहेंगे। और घुंघरू भी इस बात को मान लेते हैं और इसके बाद घुंघरू अपनी वाइफ के साथ मुंबई जाने का प्लान करते हैं जिससे कि वो अपने सौतेले बेटे को यहाँ पर लेकर आ सके। लेकिन इससे पहले ही उदय और मजनू दोनों घुंघरू से मिलने के लिए आते हैं और उदय की दूसरे सौतेली बहन के लिए उन्हें एक अच्छा शरीफ लड़का चाहिए था, इसके बारे में बात करते हैं। और उदय की एक और सौतेली बहन है ये जानकर घुंघरू पहले तो हैरान होते हैं और वो अपने सौतेले बेटे के बारे में उन लोगों को कुछ भी नहीं कहते हैं। इसके बाद घुंघरू अपनी वाइफ के साथ मुंबई पहुंचते हैं और वहां पर घुंघरू को ये पता चलता है कि दरअसल उनका सौतेला बेटा अज्जू मुंबई का बहुत बड़ा गुंडा है और अज्जू का ये रवैया देखकर घुंघरू हैरान रह जाते हैं और वो उसे अपना बेटा मानने के लिए इनकार कर देते हैं और वहां से चले आते हैं। और इसके बाद ये देखा जाता है कि रंजना और अज्जू की मुलाकात होती है और धीरे-धीरे वो दोनों एक दूसरे को पसंद करने लगते हैं। लेकिन रंजना को पता था कि उसका बड़ा भाई उदय किसी भी तरीके से एक गुंडे के साथ अपनी बहन की शादी नहीं करवाएंगे और इसीलिए रंजना अज्जू को एक जेंटलमैन बनाकर अपने भाई उदय से मिलवाने के लिए लेकर आती है। और अज्जू भी बहुत ही अच्छे से उदय और मजनू को ये कन्विंस करता है कि वो एक शरीफ आदमी है। और इसके बाद उदय और मजनू को ये भी पता चलता है कि अज्जू घुंघरू का सौतेला बेटा है। और इसके बाद वो लोग रंजना और अज्जू की शादी की तैयारियां करते हैं और अज्जू और रंजना की एंगेजमेंट पार्टी में ही मजनू को ये पता चल जाता है कि अज्जू मुंबई का एक बहुत बड़ा गुंडा है और वो ये बात सबके सामने कहता है और वो अज्जू की बहुत इंसल्ट करता है। और फिर मजनू की बहुत सारे लोगों के साथ अज्जू की मारपीट भी होती है। और इसके बाद अज्जू उदय और मजनू दोनों को ये धमकी देकर जाते हैं कि अगर वो लोग उसकी और रंजना की शादी के लिए मानेंगे तो ठीक है, नहीं तो वो लोग उन दोनों की मर्जी के बिना ही शादी कर लेंगे। और ये कहकर अज्जू वहाँ से चला जाता है। और इसके बाद अज्जू से अपनी बहन का पीछा छुड़ाने के लिए उदय और मजनू एक बहुत बड़े डॉन वांटेड भाई का हेल्प लेने के बारे में सोचते हैं। और वो लोग भी अज्जू को अपनी बहन की जिंदगी से हटाने के लिए अपने पुराने पैतरे अपनाते हैं। और वो लोग चाहते थे कि वांटेड भाई अज्जू को मार डाले, लेकिन वांटेड भाई से मिलने जाने के बाद ही उन लोगों को ये पता चलता है कि वांटेड भाई का एक बेटा है हनी, जो कि रंजना को पहले से ही जानता है और उसे पागलों की तरह प्यार करता है और रंजना की बहुत सारी पोर्ट्रेट्स उसने बना कर रखे हैं। और ये देखकर उदय और मजनू दोनों ही हैरान रह जाते हैं कि अज्जू जैसे एक गुंडे से वो लोग रंजना को बचाना चाहते थे, लेकिन अब रंजना के ऊपर एक गैंगस्टर की भी नजर है और इसीलिए उदय और मजनू उन लोगों को ये पता ही नहीं चलने देते हैं कि रंजना उनकी बहन है और वो रंजना की आइडेंटिटी छुपाकर उसकी शादी एक और अच्छे लड़के के साथ तय कर देते हैं। लेकिन रंजना की एंगेजमेंट के दिन ही वांटेड भाई हनी के साथ उस पार्टी में पहुंचते हैं और साथ ही में अज्जू घुंघरू और अपनी माँ के साथ वहाँ पर आता है और हनी रंजना का चेहरा ना देख पाए, इसीलिए उदय रंजना का चेहरा ढक देते हैं। और इसके बाद ये देखा जाता है कि घुंघरू अज्जू को अपना बेटा मान लेते हैं और वो अज्जू का प्यार पूरा करने के लिए, उसकी हेल्प करने के लिए तैयार होते हैं। और इसके बाद जब अज्जू को ये पता चलता है कि हनी रंजना को पसंद करता है तो अज्जू हनी को रंजना की जिंदगी से हटाने का रास्ता ढूंढने लगता है। और इसके बाद वो बबीता और पूनम के पास जाते हैं और उनकी मदद करने के लिए कहते हैं। और पहले तो वो दोनों इन सब चक्कर में पड़ने के लिए मना करते हैं, लेकिन इसके बाद पैसों के बदले में वो लोग उनकी हेल्प करने के लिए तैयार हो जाते हैं। और फिर अज्जू और घुंघरू हनी के साथ दोस्ती करते हैं और वो लोग हनी को बार बार ये समझाने की कोशिश करते हैं कि हनी अब रंजना से प्यार नहीं करता है, बल्कि बबीता ही उसका सच्चा प्यार है। और बबीता धीरे धीरे हनी के करीब जाने लगती है, लेकिन इसके बीच ही उदय और मजनू एक दिन अज्जू को छलावे से कब्रिस्तान लेकर जाते हैं और वहाँ पर उसे मारने की कोशिश करते हैं। लेकिन दूसरी तरफ घुंघरू और रंजना को उन दोनों की साजिश के बारे में पता चल गया था और वो लोग वहाँ पर उदय और मजनू को भूत का डर दिखाते हैं और वो लोग वहाँ से भाग जाते हैं और अज्जू की जान बच जाती है। दूसरी तरफ वांटेड भाई और हनी को भी उन लोगों की असलियत पता चल जाती है और हनी जान जाता है कि रंजना उदय की बहन है और सब कुछ जानते हुए भी उदय ने उन लोगों से सच छुपाया है और इसीलिए वांटेड भाई और हनी इन सब को मार डालना चाहते थे, लेकिन वो लोग कुछ कर पाए इससे पहले ही अज्जू, उदय, मजनू सब मिलकर हनी को किडनैप कर लेते हैं और फिर वो सब वहाँ से भागने की कोशिश करते हैं और एक डेजर्ट में आकर पहुँचते हैं, जहाँ पर वांटेड भाई अपने लोगों के साथ उनका पीछा करते हुए आते हैं और फिर वांटेड भाई उन सबको घेर लेते हैं। लेकिन इसके बाद ही देखा जाता है कि घुंघरू खुद को बचाने के लिए वांटेड भाई को धक्का दे देते हैं, जिसके वजह से वो बेहोश हो जाते हैं और तभी डेजर्ट के बीचों बीच बहुत सारे ऊँट एक साथ आने लगते हैं और सब अपनी अपनी जान बचाकर भागने लगते हैं। लेकिन अज्जू जब देखता है कि वांटेड भाई बेहोश है और उनके जान को खतरा है तो वो जाकर वांटेड भाई को बचा लेता है और अज्जू ने उनकी इतनी बड़ी मदद किया है और उनकी जान बचाया है, ये देखकर वांटेड भाई अज्जू और बाकी सबको माफ कर देते हैं और वो कहते हैं कि अज्जू उनका दूसरा बेटा है और अज्जू और रंजना की शादी वो खुद कराएंगे। और दूसरी तरफ उदय और मजनू भी अज्जू को एक्सेप्ट कर लेते हैं और इसके बाद वो सभी बहुत खुश होते हैं। लेकिन तभी ये देखा जाता है कि दूर से ही एक सैंडस्टॉर्म उनके तरफ आने लगती है और इससे ही बचने के लिए वो सब एक साथ भागने लगते हैं और इसी के साथ ही ये कहानी यहीं पर ही खत्म हो जाती है।